गुड मॉर्निंग माय स्टूडेंट्स, आज मैं मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार क्लास टेंथ ऑब्जेक्टिव्स यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न के साथ आया हूं और इसमें मैं बात करने वाला हूं ओनली इन ओनली अबाउट वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि ऑब्जेक्टिव्स। तो जितने भी स्टूडेंट हैं टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स, तुम तैयार रहिए और यहाँ से एक बेहतर कॉन्सेप्ट लेकर के जाना है आज। क्लियर है? और हाँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो स्टूडेंट्स कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, जैसे में कि पॉलिटेक्निक, एसएससी, रेलवे, ठीक है, उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। और हाँ, जो स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और एक अच्छा सा बेहतर कॉन्सेप्ट यहाँ से लेकर के जाइए। तो चलिए हम बात करते हैं। देखिए जो हमारा क्वेश्चन है, आंख के विभिन्न भाग के कार्य पर आधारित प्रश्न। क्लियर है? आंख के विभिन्न भाग के कार्य पर आधारित प्रश्न। तो चलिए हम बात करते हैं, डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस आएंगे और डिफरेंट टाइप्स का ऑप्शन रहेंगे और उसमें से हमको एक का सिलेक्शन करना होगा। तो चलिए हम बात करते हैं यहाँ पर। आइए क्वेश्चन नंबर वन, आंख में सबसे आगे यानी कि सामने का भाग कहलाता है। क्या कहलाता है? तो आंख का सबसे सामने का भाग होता है कॉर्निया, जो कॉर्निया से ही लाइट आंख में प्रवेश करता है। क्लियर है? सबसे पहले कोई अगर क्वेश्चन पूछता है कि सबसे आंख का सामने का भाग क्या होता है, तो कॉर्निया। चलिए आंसर में ऑप्शन है ए। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर टू कहता है कॉर्निया तथा लेंस के बीच में उपस्थित द्रव कहलाता है। कॉर्निया और लेंस के बीच में, ठीक है, उपस्थित द्रव कहलाता है। क्या कहलाता है? तो जलीय द्रव कहलाता है। इसको इंग्लिश में कहते हैं एक्वस, ठीक है, एक्वस ह्यूमर। ठीक है, अब देखिए क्या है, जलीय द्रव, बी ऑप्शन इज करेक्ट. क्लियर है? अब चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, लेंस तथा रेटिना के बीच उपस्थित द्रव कहलाता है। लेंस तथा रेटिना के बीच उपस्थित द्रव कहलाता है, तो क्या कहलाता है? तो उपस्थित द्रव कहलाता है लेंस तथा रेटिना यानी कि कचाभ द्रव, ऑप्शन बी। लेंस और रेटिना के बीच जो लिक्विड रहता है उसको हम कचाभ द्रव, जिसको हम इंग्लिश में विट्रियस ह्यूमर कहते हैं। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है, आंख का सबसे पिछला भाग कहलाता है। आंख है ना, ये आंख, आंख का सबसे पिछला भाग, ठीक है, आंख का सबसे पिछला भाग कहलाता है रेटिना। तो चलिए ऑप्शन कहीं है, yes, A, A is the right answer. ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए, आगे और अच्छा अच्छा क्वेश्चन आता जाएगा। ठीक है, है आंख में सबसे पहले किससे प्रकाश प्रवेश करता है? तो आंख के सामने वाला भाग होता है कॉर्निया, तो प्रकाश कॉर्निया से ही प्रवेश करेगा। चलिए आंसर होगा कॉर्निया।
बोलेगा कि आंख में सबसे पहले प्रकाश किससे होकर प्रवेश करता है, तो कॉर्निया। चलिए cornea A is the answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, आंख में किसी भी वस्तु का कहां प्रतिबिंब बनता है? तो आंख में किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर बनता है। तो चलिए ऑप्शन से देखते हैं कहां है, डी ऑप्शन है, डी इज दी करेक्ट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, रेटिना पर बना प्रतिबिंब की प्रकृति होती है, कैसी प्रकृति होती है, यानी कि नेचर कैसा होता है? तो रियल एंड इन्वर्टेड, मतलब वास्तविक तथा उल्टा। तो चलिए कहीं ऑप्शन से देखते हैं कहां है, ए में गलत, बी में वास्तविक तथा उल्टा, yes right answer B. Clear, clear अच्छा से समझ में आ रहा है। चलिए अब कह रहा है क्वेश्चन नंबर एट, मानव नेत्र में उपस्थित लेंस होता है। मानव नेत्र में उपस्थित लेंस कैसा होता है? उत्तल लेंस होता है, कन्वेक्स लेंस होता है। जो हमारा ये आंख होता है ना, आंख में जो लेंस है ना, वो कैसा होता है? उत्तल लेंस यानी कन्वेक्स लेंस। चलिए कहां है ऑप्शंस? उत्तल। चलिए एट का ए आंसर सही है, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। कहता है नेत्र लेंस की फोकस दूरी किसके कारण घटता या बढ़ता है? तो याद रहे नेत्र लेंस की फोकस दूरी सिलियरी मांसपेशी के कारण घटता या बढ़ता है। क्या? सिलियरी मांसपेशी के कारण। तो चलिए ऑप्शन से देखें, पहला पुतली, बी रेटिना, सी सिलियरी मांसपेशी, yes C is the right answer. Clear है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम या न्यूनतम दूरी कितनी होती है? तो स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है 25 सेंटीमीटर। याद रहे कितना? 25 सेंटीमीटर। चलिए ऑप्शंस कहीं है, yes C, C is the answer. Clear. चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11, आंख में प्रकाश का अपवर्तन किससे होता है? तो आंख में प्रकाश का अपवर्तन कॉर्निया और लेंस से होता है। क्यों? क्योंकि कॉर्निया आंख का सबसे सामने का भाग होता है। तो चलिए प्रकाश का अपवर्तन कॉर्निया से हो गया। अब कॉर्निया के बाद लेंस आता है, तो चलिए लाइट लेंस में भी प्रवेश किया, ठीक है, तो लेंस से भी अपवर्तन हो गया। तो यानी कि जब क्वेश्चन आए कि आंख में प्रकाश का अपवर्तन किससे होता है, तो याद रहे कॉर्निया एंड लेंस। तो चलिए ऑप्शंस देखें, ए सिर्फ लेंस गलत, सिर्फ कॉर्निया नहीं यार, सी दोनों ए तथा B, yes C is the correct answer, क्योंकि लेंस भी होता है कॉर्निया से भी होता है, तो सी हमारा सही आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है आंख में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा को कौन नियंत्रित करता है? तो आंख में प्रवेश करने वाली मात्रा को आइरिस नियंत्रण करता है, क्योंकि देखिए आइरिस पुतली को कंट्रैक्ट करता है तो प्रकाश की कम मात्रा आंख में प्रवेश करती है। जब आइरिस फैला देता है, जब आइरिस फैल जाता है यानी कि रिलैक्स मूड में होता है, ठीक है, तो पुतली फैल जाती है तो प्रकाश अधिक मात्रा में प्रवेश करता है, यानी कि कम मात्रा में प्रकाश का प्रवेश करना, अधिक मात्रा में प्रवेश करना, ये कौन कर रहा है, किसके कारण हो रहा है? आइरिस के कारण, यानी कि iris controls the amount of light, यानी कि आइरिस प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। चलिए कहीं ऑप्शन है लेंस ए में B cornea C iris, yes C is the answer. तो आज जो है ना, देखिए ना, सी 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 आंसर आया, बहुत ही मजेदार, कभी-कभी ऐसा रोचक देखने को मिलता है। तो चलिए इसको नोट कर लीजिए। कहता है आंख का सामंजस्य की क्षमता का अर्थ होता है, तो आंख की क्षमता का सामंजस्य का अर्थ होता है फोकस दूरी को घटाना या बढ़ाना। जब ऑब्जेक्ट दूर रहता है तो फोकस दूरी को बढ़ा देते हैं, और जब ऑब्जेक्ट नजदीक रहता है तो फोकस दूरी को घटा देते हैं। तो आंख की फोकस दूरी को बढ़ाना या घटाना, ये जो क्षमता होती है, इस क्षमता को सामंजस्य कहलाता है, ये क्षमता सामंजस्य कहलाती है। तो चलिए हम बात करते हैं यहाँ, देखिए सी ऑप्शन है लेंस की फोकस दूरी को बदलने की। यस, सामंजस्य का मतलब होता है लेंस की फोकस दूरी घटाना या बढ़ाना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 कहता है आंख के पुतली के साइज यानी कि आकार को कौन नियंत्रित करता है? तो आंख में जो पुतली के साइज होता है ना, उसको आइरिस नियंत्रित करता है। कौन करता है? आइरिस। चलिए तो कौन सा ऑप्शन है? ये C option, C option is the right answer, ठीक है। चलिए इसको नोट कर लीजिए। कहता है जब हम धूप से घर में जाते हैं तो आंख में क्या परिवर्तन होता है? याद रहे जब हम लोग छत पर जाते हैं काफी धूप होता होता है, ठीक है, काफी धूप होता है, और वहां पर से हम घर में आते हैं यानी कि रूम में प्रवेश करते हैं, तो उस समय आंख में परिवर्तन क्या होता है? तो याद रहे उस समय पुतली बड़ा हो जाता है, आंख का पुतली क्या होता है? बड़ा हो जाता है। तो चलिए हम देखते हैं, देखिए ऑप्शन ए में पुतली बड़ा हो जाता है, yes this is right answer, clear है। अब क्वेश्चन नंबर 16 कहता है दूर या नजदीक की वस्तु को देखने के लिए आंख कैसे बदलता है? ठीक है, दूर की वस्तु या नजदीक की वस्तु देखने के लिए आंख कैसे बदलता है? एक चीज मैं बता दूं कि दूर की वस्तु देखने के लिए और नजदीक की वस्तु देखने के लिए जो आंख की क्षमता होती है उसी को तो सामंजस्य कहते हैं। सामंजस्य फोकस दूरी के घटाता या बढ़ाता है, इसका मतलब यही होता है। अब देखिए इसमें क्या होता है कि इसमें लिखा हुआ है, ऑप्शंस है लेंस के आगे पीछे गति करना गलत, रेटिना आगे पीछे होता है गलत, लेंस पतला या मोटा हो जाता है, yes this is the right answer, lens पतला या मोटा हो जाता है, ठीक है। क्या है? लेंस पतला या मोटा हो जाता है। लेंस जब देखिए, लेंस जब मोटा हो जाता है ना तो फोकस दूरी घट जाता है, लेंस जब पतला होता है तो फोकस दूरी बढ़ जाता है। तो यानी कि जब बढ़ जाता है तो दूर की वस्तु देखेंगे, और जब मोटा हो जाता है तो फोकस दूरी घट जाता है तो नजदीक की वस्तु को देख लेंगे। क्लियर है? तो चलिए ये क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर होगा सी, लेंस पतला या मोटा हो जाता है। तो चलिए इसको नोट कर लीजिए।
सेवनटीन कहता है निकट दृष्टि दोष में क्या होता है? तो सुनिए, निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, लेकिन दूर की वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है। देती तो है लेकिन स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है। तो चलिए हम बात करते हैं, देखिएगा निकट दृष्टि दोष में क्या होता है। तो नजदीक की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, चलिए बिल्कुल सही है। दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है, बी भी सही है ऑप्शन। सी में देखते हैं दोनों ए तथा B, yes C is the answer, दोनों होगा ए तथा बी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 18 में दूर दृष्टि दोष में क्या होता है? तो दूर दृष्टि दोष में दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन नजदीक की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। तो चलिए हम बात करते हैं यहां पर, देखिए दूर दृष्टि दोष में क्या होता है। दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, चलिए करेक्ट है। नजदीक की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है, यह भी बिल्कुल सही है। और सी ऑप्शन दोनों ए तथा B, yes C is the answer, clear है। अब हम बात करते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर 19, तारों के टिमटिमाने की व्याख्या किस सिद्धांत पर आधारित है? तारा टिमटिमाता है किस गुण के कारण? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण। किसके कारण? प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारा टिमटिमाता नजर आता है। तो चलिए अपवर्तन देखिए ऑप्शन ए में है, तो चलिए यही सही है, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20, प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण होता है? तो प्रकाश सात रंगों का मिश्रण होता है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर ये option D is the correct, चलिए इसको नोट कर लीजिए। 21 कहता है जरा दूर दृष्टि दोष में क्या होता है? तो जरा दूर दृष्टि दोष में आंख नजदीक की वस्तु या दूर की वस्तु को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाता है। तो चलिए न, ये कब होता है? तो आफ्टर 45 इयर्स यानी कि 45 साल बाद, ठीक है, ये बढ़ते हुई उम्र के अनुसार होता है, क्लियर है। अब हम बात करते हैं कि ये क्यों होता है। तो देखिए सिलियरी मांसपेशी सही तरीके से काम नहीं कर पाता है, तो सिलियरी मांसपेशी को अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाने के कारण दूर की वस्तु या नज़दीक की वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है। तो चलिए हम यहाँ पर बात करते हैं जरा दूर दृष्टि दोष में क्या होता है। तो नज़दीक की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, चलिए सही है। दूर की वस्तु दिखाई नहीं देता है स्पष्ट रूप से, यह भी सही है। दोनों सी, दोनों ए तथा बी, तो C is the right answer, clear है। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22, जरा दूर दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? तो हमने बताया है कि जरा दूर दृष्टि दोष में दूर की वस्तु हो या नजदीक की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, तो यानी कि हम चाहेंगे ना कि दूर की वस्तु अच्छे तरीके से दिखाई दे, नजदीक का भी वस्तु अच्छे तरीके से दिखाई दे, तो यानी कि उत्तल लेंस और अवतल लेंस दोनों का यूज करेंगे। जब दोनों का यूज करेंगे तो एक साथ, तो उसको कहा जाता है बाईफोकल लेंस। और हम देखते हैं कि चश्मे में ना कि नीचे में, चश्मा के नीचे में उत्तल लेंस लगाया जाता है और चश्मा के ऊपर पार्ट में अवतल लेंस लगाया जाता है, क्लियर है। तो चलिए बाईफोकल लेंस आंसर होगा, तो 22 का आंसर बाई।
बी बाईफोकल लेंस। चलिए 23 में कहता है निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है। देखिए निकट दृष्टि दोष में नजदीक की वस्तु तो दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है। तो हम चाहते हैं कि नजदीक की और दूर की वस्तु अच्छे तरीके से दिखाई दे, इसके लिए हम अवतल लेंस का उपयोग करते हैं। अवतल लेंस क्या होता है कि प्रकाश को फैला देता है, यानी कि दूर की वस्तु अच्छे तरीके से दिखाई देती है। तो चलिए हम बात करते हैं 23 में निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए किस प्रकार का लेंस का, तो अवतल का यूज किया जाता है, अवतल लेंस का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 24 कहता है दूर दृष्टि दोष दूर करने के लिए किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है। तो दूर दृष्टि दोष में दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन नजदीक की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। तो हम चाहते हैं कि नजदीक की भी वस्तु अच्छे तरीके से दिखाई दे, तो इसके लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है, क्योंकि वो लाइट को अभिसारी करता है, यानी कि लाइट को एक बिंदु पर मिला देता है, यानी कि नजदीक का वस्तु स्पष्ट दिखाई देने लगता है। कब? जब उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं तब। चलिए लिखा हुआ है दूरदृष्टि दोष दूर करने के लिए किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है, तो उत्तल लेंस का। ठीक है, चलिए option A is the right answer. ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। फाइव कहता है निकट दृष्टि दोष में प्रतिबिंब कहाँ बनता है, तो निकट दृष्टि दोष में प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है, या कह सकते हैं रेटिना के सामने बनता है। अब देखिए निकट दृष्टि दोष में क्या होता है ना कि नेत्र गोलक लंबा हो जाता है, बड़ा हो जाता है, तथा या तो हम कह सकते हैं कि लेंस मोटा हो जाता है, तो फोकस दूरी कम हो जाता है। क्लियर है? तो चलिए हम बात करते हैं क्या बनता है, रेटिना के आगे, यानी कि बी इज द आंसर. अब हम करते हैं 26 कहता है दीर्घ या दूर दृष्टि दोष में प्रतिबिंब कहाँ बनता है, तो दूर दृष्टि दोष में प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है। क्लियर है? और इसमें क्या होता है कि रेटिना में देखिएगा नेत्र गोलक छोटा हो जाता है या लेंस पतला हो जाता है, तो इमेज कहाँ बनता है, रेटिना के पीछे। कई ऑप्शंस है, चलिए रेटिना पर, रेटिना के आगे, रेटिना के पीछे, यानी कि C is the answer, retina के पीछे बनता है। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 27 कहता है किस दृष्टि दोष में आंख देखने की क्षमता बिल्कुल खो देता है, तो कैटरेक्ट यानी कि मोतियाबिंद होता है, आंख के आगे ब्लड टाइप का छा जाता है। ठीक है, आंख आंख से बिल्कुल दिखाई नहीं देता है। ठीक है, तो उसको कौन सा रोग कहते हैं, मोतियाबिंद। D is the answer. Okay, question number 28 कहता है एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए निकट तथा दूर बिंदु क्रमशः होते हैं। निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर होता है और दूर बिंदु अनंत माना जाता है। ठीक है, चलिए हम ऑप्शन देखते हैं। देखिए डी इज द आंसर. ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए। 29 कहता है अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट की वस्तु को साफ-साफ देख सकने के आंख के गुण को कहते हैं समंजन क्षमता कहते हैं। देखिए क्या होता है, लेंस की फोकस दूरी बदलता है, दूर या निकट वस्तु को स्पष्ट रूप से देख पाता है, तो ये नेत्र का गुण यानी कि आंख का गुण कहलाता है समंजन क्षमता। तो चलिए ऑप्शंस देखते हैं, B is the right answer. Clear. देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी कहता है विभिन्न दूरियों पर वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकस करने के लिए आंख के लेंस की फोकस दूरी किसके द्वारा परिवर्तित होती है? तो लेंस की फोकस दूरी किसके द्वारा परिवर्तित होती है? तो सिलियरी मांसपेशी के द्वारा। देखिए ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर सी, ऑप्शंस क्या है? सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कहता है नेत्र की समंजन क्षमता कम हो जाने से उत्पन्न होता है। तो नेत्र की समंजन क्षमता कम हो जाने से तो जरा दृष्टि दोष उत्पन्न होता है। क्योंकि देखिए समंजन क्षमता क्या होता है ना कि प्रॉपर तरीके से सिलियरी मसल्स यानी कि सिलियरी मांसपेशी काम करना बंद कर देती है, ठीक है, प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाती है, इसीलिए जरा दूर दृष्टि दोष हो जाता है। तो यानी कि उसी को कहा जाता है समंजन क्षमता कम हो जाना। चलिए तो समंजन क्षमता कम हो जाने से उत्पन्न होता है जरा दूर दृष्टि दोष, कहीं है? Yes, C is the answer. Clear है, इसको नोट कर लीजिए। थर्टी टू कहता है चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश प्रतीत होता है। तो याद रहे चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश काला प्रतीत होता है। देखिए ऑप्शंस कहीं है, yes, D is the right answer. Clear है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, दृश्य प्रकाश में किस वर्ण या रंग का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है? तो याद रहे रेड कलर का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है। तो अब बात करते हैं कि फ्रीक्वेंसी किसकी होगी, मतलब आवृत्ति किसका कम होगा, तो रेड कलर का ही आवृत्ति कम होगा। तो ऑप्शन आंसर है क्या? रेड। रेड का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है यानी कि सबसे अधिक होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में दृश्य प्रकाश में किस वर्ण यानी कि रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम निम्न या निम्नतम, सबसे कम मतलब निम्नतम होता है? तो याद रहे बैंगनी का, ठीक है, सबसे कम, सबसे कम तरंग दैर्ध्य किस कलर का होता है? बैंगनी कलर का। अच्छा, सबसे कम तरंग दैर्ध्य होता है तो यानी कि फ्रीक्वेंसी मतलब आवृत्ति इसका सबसे अधिक होता है। तो चलिए हम बात करते हैं option A is right answer. Clear है। अब देखिए थर्टी फाइव में किसी कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को कहा जाता है। देखिए कोलाइडी सॉल्यूशंस होता है ना, कोलाइडल विलयन, ठीक है, तो उसमें पार्टिकल्स होता है, तो पार्टिकल्स क्या करता है, जब लाइट पड़ता है तो अलग-अलग डायरेक्शन में उसको स्प्रेड करता है, जिसको हम कहते हैं प्रकीर्णन, ठीक है। तो उस प्रकीर्णन को क्या कहा जाता है? टिंडल इफेक्ट, यानी कि टिंडल प्रभाव हिंदी में कहा जाता है, टिंडल प्रभाव कहीं है? Yes, B, B is the right answer, ठीक है। चलिए इसको नोट कर लीजिए। थर्टी सिक्स कहता है दृश्य प्रकाश में किस वर्ण यानी कि रंग का आवृत्ति सबसे अधिक होता है?
अब क्वेश्चन सुनिएगा, इसमें लिखा है कि दृश्य प्रकाश में किस वर्ण रंग की आवृत्ति सबसे कम होती है। तो चलिए इसका एक कॉन्सेप्ट देते हैं, ठीक है, सुनिएगा ध्यान से। हम कह रहे हैं कि जो आवृत्ति होता है यानी कि चाल होता है ना, सुनिएगा, चाल होता है तो आवृत्ति के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि आवृत्ति के व्युत्क्रमानुपाती मतलब होता है कि आवृत्ति अगर अधिक होगा तो चाल कम होगा। अब देखिए एक चीज और बता दूं, तरंग दैर्ध्य होता है ना, जो तरंग दैर्ध्य होता है तो तरंग दैर्ध्य ये भी आवृत्ति के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्लियर है? कहने का मतलब होता है कि, कि चाल और तरंग दैर्ध्य, चाल अधिक होगा तो तरंग दैर्घ्य अधिक होगा, अगर आवृत्ति अधिक होगा चाल कम होगा, आवृत्ति अधिक होगा तो तरंग दैर्घ्य कम होगा। क्लियर है? जैसे मैं कहने का मतलब क्या होता है, सुनिएगा, जो गाड़ी स्पीड में जाएगा, ठीक है, तो उसको मुड़ने का कैपेसिटी कम होगा, ठीक है, लेकिन जो गाड़ी धीमे धीमे जा रही है तो वो गाड़ी तुरंत मुड़ जाएगी। क्लियर समझ में आ रहा है? यानी कि जिसका स्पीड ज़्यादा रहेगा तो वो ज़्यादा दूरी तय करेगा, जिसका स्पीड कम रहेगा वो कम दूरी तय करेगा, यानी कि जिसका स्पीड कम रहेगा वो तुरंत मुड़ जाएगा, जिसका स्पीड ज़्यादा रहेगा उसको मोड़ने में कठिनाई आएगी, यही ना। चलिए हम बात करते हैं दृश्य प्रकाश में किस वर्ण रंग की आवृत्ति सबसे अधिक होती है। तो सुनिए बैंगनी, क्योंकि बैंगनी का स्पीड कम होता है। चलिए सी is the answer. अब देखिए दृश्य प्रकाश में किस वर्ण रंग की आवृत्ति सबसे कम होती है, तो लाल कलर का सबसे अधिक स्पीड होता है, तरंग दैर्ध्य अधिक होता है, इसलिए आवृत्ति कम होती है। ये चलिए रेड कलर यानी कि ए ऑप्शन आंसर सही है। 38 में आते हैं, प्रकाश में किस रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, तो याद रहे प्रकाश में नीला कलर का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। सुनिए, इसी कारण है, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण है ना कि आकाश नीला दिखता है। अब कैसे, क्योंकि देखिए इस नेचर में पार्टिकल्स है, बिल्कुल है, कण है। जब लाइट कण पे पड़ता है तो ब्लू कलर का स्कैटरिंग कैपेसिटी ज्यादा होता है, प्रकीर्णन क्षमता अधिक होता है, इसलिए पार्टिकल अलग-अलग है तो अलग-अलग ये लाइट को प्रकीर्णन करता है, नीला प्रकाश को प्रकीर्णन कर देता है, इसलिए आकाश नीला दिखता है। क्लियर है? चलिए हम बात करते हैं प्रकाश में किस वर्ण का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, तो नीला। ठीक है, अब देखिए 39 नंबर क्वेश्चन, दृश्य प्रकाश की तरंग दैर्ध्य सीमा होती है, कितना होती है तरंग दैर्ध्य सीमा दृश्य प्रकाश की? तो देखिए ए ऑप्शन सही है, four into ten to power minus seven metre से seven into ten to power minus seven metre होती है। ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए। कहता है किस दृष्टि दोष में नेत्र का क्रिस्टलीय लेंस धुंधला अपारदर्शी हो जाता है? तो सुनिए इसका आंसर होगा मोतियाबिंद। मतलब नेत्र का लेंस होता है ना क्रिस्टलीय, धुंधला अपारदर्शी हो जाता है, यानी कि प्रकाश आर पार नहीं कर पाता है, तो ऑब्जेक्ट दिखाई नहीं देता है। तो चलिए आंसर होगा मोतियाबिंद।
क्वेश्चन नंबर 41 कहता है स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए प्रिज्म का उपयोग किया जाता है, क्योंकि प्रिज्म में प्रकाश के साथ अलग-अलग कलर को दिखाने का काम करता है। क्लियर है? तो चलिए ऑप्शंस क्या होगा? D prism. Question number 42, spectrum में किस रंग के किरण का विचलन यानी कि झुकाव कम होता है? तो जिसका स्पीड ज्यादा होगा यानी कि लाल रंग का स्पीड बहुत अधिक होता है, यानी कि तरंग दैर्ध्य अधिक होता है, इसलिए उसका झुकाव कम होगा। तो आंसर होगा लाल, ऑप्शन ए। ठीक है, अब 43 कहता है स्पेक्ट्रम में किस रंग के किरण का विचलन अधिक होता है? तो जिसका स्पीड कम होगा तो उसका विचलन अधिक होगा। समझ में आया? तो आइए हम डी बैंगनी, क्लियर है ना? चलिए इसको नोट कर लीजिए। फोर कहता है प्रिज्म से प्रकाश की कौन सी परिघटना घटती है? तो प्रिज्म से प्रकाश की वर्ण विक्षेपण की घटना घटती है। तो बात होती है कि वर्ण विक्षेपण क्या होती है? तो वर्ण विक्षेपण होता है कि जब व्हाइट लाइट प्रिज्म से होकर पास करता है तो वो सेवन कलर में शो करता है, सेवन कलर में दिखाने का काम करता है, सेवन कलर में लाइट बट जाता है। क्लियर है? तो चलिए उसी को वर्ण विक्षेपण कहते हैं। तो देखिए जब प्रिज्म से लाइट व्हाइट लाइट जाता है, कैसा जाता है? व्हाइट लाइट। व्हाइट लाइट मतलब समझ में आता है, ठीक है, प्रकाश जा रहा है, लाइट जा रहा है, तो ये सेवन कलर में बढ़ जाता है। तो इस पे बढ़ता है तो इसको हम कहते हैं स्पेक्ट्रम। क्या कहते हैं इसको? स्पेक्ट्रम, यानी कि हिंदी में कहते हैं वर्णपट। इसको क्या कहा जाता है? वर्णपट। ठीक है, तो इस पे कितने कलर्स प्राप्त होते हैं? सेवन कलर्स होते हैं। तो ये सेवन कलर्स में हमको दिखाने का काम करना, one two three four five six seven हो गया ना, सेवन कलर प्राप्त होता है। कितना कलर जी? सेवन कलर। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं तो सबसे ऊपर में कौन सा कलर होता है? Red colour. तो सबसे ऊपर में हमारा लाल कलर होता है और सबसे नीचे कौन सा कलर होता है? तो बैंगनी होता है, यही ना। तो देखिए ये व्हाइट लाइट को सेवन कलर में दिखाने का काम कर रहा है ना जी, इसी को हम कहते हैं वर्ण विक्षेपण। C is the answer. Clear है? चलिए 45 क्वेश्चन नंबर कहता है आकाश का रंग किसके कारण नीला प्रतीत होता है? आकाश का रंग किसके कारण नीला प्रतीत होता है? तो आंसर होगा परकिरणन के कारण, प्रकाश के परकिरणन के कारण। चलिए, यानी कि स्कैटरिंग कैपेसिटी होता है। तो देखिए ये लाइट को फैलाता है, कौन सा लाइट को फैलाता है? तो जब पार्टिकल पे पड़ता है, देखिए ये पार्टिकल है, ठीक है, पार्टिकल पर चलिए व्हाइट लाइट आया, चलिए आया, तो ये डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग दिशा में लाइट को क्या कर रहा है, फैला रहा है। ठीक है, तो इसी को हम कहते हैं, इसी गुण को कहते हैं परकिरणन। ठीक है, तो जब पूरा का पूरा जब लाइट जाता है इस पार्टिकल पे तो नीला कलर होता है ना, तो उसका स्कैटरिंग कैपेसिटी ज्यादा होता है, यानी कि परकिरणन क्षमता अधिक होता है, इसलिए आकाश में ब्लू ब्लू कलर स्प्लिट करता है, यानी कि आकाश में नीला नीला कलर स्प्लिट करता है, इसीलिए आकाश नीला दिखाई देता है। तो ऑप्शन देखिए बी प्रकीर्णन, ठीक है। 46 नंबर क्वेश्चन कहता है एक साधारण प्रिज्म में कितने सतहों से घिरा होता है? साधारण प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? आंसर है 5। अब इसमें कुछ बातें बताते हैं, ठीक है, प्रिज्म में कुछ बातें करते हैं। देखिए इसमें सतहों की संख्या कितनी है? 5 है। चलिए किनारों की संख्या कितनी होती है जी? किनारों की संख्या, किनारों की संख्या, तो किनारों की संख्या होती है 9, ठीक है। और कहते हैं शीर्षों की संख्या कितनी होती है? तो याद रहे शीर्षों की संख्या, शीर्षों की संख्या, शीर्षों की संख्या होती है 6। पूरा क्लियर हो गया ना? तो ये अगर क्वेश्चन आता है तो इस तरीके से आप लोग इसको सही कर देंगे, ठीक है ना। तो एक साधारण प्रिज्म में सतहों की संख्या कितनी होती है? 5, याद रहे। चलिए इसको नोट कर लीजिए। कहता है नेत्र गोला का व्यास लगभग होता है तो 2.3 सेंटीमीटर होता है, क्लियर है। चलिए 2.3 सेंटीमीटर, ऑप्शन is a, बिल्कुल सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर 48 कहता है विद्युत सिग्नल कौन उत्पन्न करता है? तो विद्युत सिग्नल ऑप्टिकल नर्व है। क्या? ऑप्टिकल नर्व, जिसको हिंदी में कहते हैं प्रकाश सुग्राही, ठीक है। तो चलिए ये ऑप्शन से आंसर है बी, क्लियर है। प्रकाश सुग्राही विद्युत सिग्नल उत्पन्न करता है, ठीक है। और देखिए जो ऑप्टिकल नर्व होता है ना, किससे जुड़ा हुआ रहता है? मस्तिष्क से जुड़ा रहता है। चलिए हम बात करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 49 है, सिग्नलों की व्याख्या कहां होती है? सर सिग्नलों की व्याख्या कहां होती है? तो मस्तिष्क में, क्लियर है। चलिए हम बात करते हैं मस्तिष्क में। Answer A is right answer, clear है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 50 कहता है, अब चलिए 50 भी पहुंच चुके हैं, अर्धशतक हो चुका है। तो चलिए पुतली के साइज को नियंत्रित करने वाला गहरा पेशीय डायफ्राम कहलाता है। तो देखिए पुतली के साइज को नियंत्रित कौन करता है? तो आइरिस करता है। आइरिस को कहते हैं हिंदी में परितारिका। चलिए आइरिस कहीं ऑप्शन है? Yes, A is the answer. अब चलिए पूरा बिल्कुल कंप्लीट हो रहा है, धीरे धीरे चल रहा है ना। चलिए इसको नोट कर लीजिए। वन कहता है आंख की पुतली किसकी भांति कार्य करता है? तो आंख की पुतली परिवर्ती द्वारक के भांति कार्य करता है। चलिए option D is the right answer, clear. चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 52 की। कॉर्निया के तुरंत पीछे एक संरचना होती है, उसे कहते हैं, कॉर्निया के जस्ट जो पीछे होता है ना, वो होता है हमारा आइरिस, आइरिस जिसको हम कहते हैं परितारिका। चलिए कोई ऑप्शन है? Yes, D is the right answer. चलिए आइए डी वाले।
चलिए अब हम बात करते हैं 53 की। मंद कम प्रकाश किसकी शिथिलता से पुतली पूर्ण रूप से फैल जाते हैं, किसकी शिथिलता से? अब एक बात बताते हैं कि प्रकाश की मात्रा को नियंत्रण कौन करता है? आइरिस करता है, जिसको परितारिका कहते हैं। पूरा क्लियर है। अब देखिए जब लाइट अधिक मात्रा में प्रवेश करता है तो यानी कि पुतली को क्या करता है, आइरिस शिथिलता प्रदान करता है, कम मात्रा में लाइट होता है, ठीक है, उसको फैला देता है पुतली को। तो अब अगर बात करते हैं कि अगर अधिक मात्रा में लाइट प्रवेश कर रहा है तो ठीक है, तो पुतली क्या है, शिथिलता है, तो किसके कारण है जी? आइरिस के कारण, यानी परितारिका के कारण। आंसर कहां है? B, B is the right answer. Clear है। अब देखिए 54, अब हम बात करते हैं नेत्र गोलक के गोल होने पर कहां की वस्तुओं को हम देख पाते हैं। सुनिएगा, नेत्र गोलक अगर गोल होता है, नेत्र गोलक तो गोल होता है, लेकिन थोड़ा सा गोलाई में और वृद्धि हो जाती है ना, ठीक है, तो हम नजदीक की वस्तुओं को देख पाते हैं। तो आंसर कौन सा होगा? नजदीक, option is the right A, ठीक है, ए ऑप्शन राइट है। क्लियर है। चलिए इसको नोट कर लीजिए। फाइव कहता है वस्तु को हटा लेने के बाद भी नेत्र पटल पर प्रतिबिंब कितने सेकंड तक रहता है? तो देखिए ऑब्जेक्ट को हटा भी लेंगे ना तो प्रतिबिंब नेत्र पटल पर वन बाई टेन सेकेंड तक रहता है, यानी कि 0.1 सेकेंड भी कह सकते हैं। कहीं कहीं लिखा हुआ है वो होगा 0.1 सेकेंड, तो this will be right, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट है, सही है। चलिए 56 में कहता है दृष्टि निर्बंध सिद्धांत का उपयोग कहां किया जाता है? याद रहे दृष्टि निर्बंध सिद्धांत का उपयोग कहां किया जाता है, ठीक है, तो चलचित्र प्रशिक्षण में, चलचित्र प्रशिक्षण में। चलिए A is the right answer, ठीक है। 57 कहता है कॉर्निया के पीछे क्या है जो काले रंग के पेशियों का समुच्चय है? देखिए कॉर्निया के पीछे जस्ट क्या रहता है? आइरिस रहता है। देखिए आइरिस किससे कनेक्टेड होता है? पुतली से कनेक्टेड होता है, ठीक है, और पुतली का रंग कैसा होता है? काला होता है। तो ठीक क्लियर समझ में आ रही है। तो पुतली के समुच्चय कौन हुआ? आइरिस, ठीक है, आइरिस को कहते हैं परितारिका भी कहते हैं, यानी कि A is the answer. Clear है। चलिए 58 कहता है वायु में वृद्धि होने पर मानव नेत्र में समंजन क्षमता घट जाती है, यह दोष कहलाती है, ठीक है। तो देखिए क्या कह रहा है, वायु में वृद्धि होने पर, यानी कि 5 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल ऐसे नहीं, ठीक है। ये जो डिजीज होता है ना, ये जो दोष होता है, आंख का दोष होता है, ये आफ्टर 45 इयर्स होता है, यानी कि 45 साल के बाद होता है। क्योंकि 45 साल के बाद, ठीक है, सिलियरी मसल्स है, यानी कि सिलियरी पेशी है, सिलियरी मांसपेशी भी बोल सकते हैं, वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाता है। जब प्रॉपर तरीके से काम करता है तो आंख हेल्दी रहता है, लेकिन जब प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाता है, ठीक है, तो वही एक डिजीज होता है, आंख का आई डिफेक्ट हो जाता है, उसको कहते हैं जरा दृष्टि दोष।
तो देखिए जरा दूर दृष्टि दोष, D is the right answer. ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए। है कॉर्निया में दोष अर्थात उसके पूर्णतः गोल न होने के कारण किस प्रकार का दृष्टि दोष कहलाता है। देखिए पूर्णतः गोल हो जाता है ना, तो उस समय नजदीक की ऑब्जेक्ट दिखाई दे रहा था, हमने बताया था। ठीक है, अब क्या होगा, पूर्णतः गोल नहीं हो तब क्या होगा? तो देखिए पूर्णतः गोल नहीं होने के कारण जो आंख में दोष होता है, जो नेत्र में दोष होता है, उसको अबिंदुकता कहा जाता है। देखिए ऑप्शन है कहीं, yes A, A is the right answer. अब बात होती है तो अबिंदुकता दोष को दूर करने के लिए किस प्रकार का लेंस चश्मे में यूज किया जाता है? तो याद रहे बेलनाकार। कैसा? बेलनाकार। कहीं है ऑप्शन से, yes D is the right answer. कहने का मतलब देखिए अबिंदुकता दृष्टि दोष को दूर करने के लिए चश्मे में किस तरीके का लेंस लगाया जाता है, याद रहे बेलनाकार। क्लियर है। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 61 में। स्वस्थ आंख 25 सेंटीमीटर तथा अनंत के बीच की रखी वस्तुओं को आसानी से देख पाता है। ठीक है, तो इसके बीच की दूरी कहलाता है, तो इसके बीच का दूरी क्या कहलाता है? तो सुनिएगा ऑप्शन से देखिए, दृष्टि परिसर, यस दृष्टि परिसर कहलाता है। Option A is the right answer. Clear है। देखिए क्या होता है ना कि मैं बात बता रहा हूं, ठीक है, सुनिएगा ध्यान से। तो इसमें क्या होता है कि देखिए 25 सेंटीमीटर है, यहां इन्फिनिटिव है, तो इन्फिनिटिव और इसको यहां पर यहां के ऑब्जेक्ट को आसानी से देख लेगा, देखेगा ना हेल्दी आइज, तो इसको कहा जाता है, ठीक है, दृष्टि परिसर, यानी कि इसको ही कहा जाता है दृष्टि परिसर। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। चलिए अब क्वेश्चन नंबर कहा जाता है 62 में क्या कहता है, मानव नेत्र दो है, आंख हमारा कितने, दो है, ठीक है, दो है, तब अतः इनका दृष्टि क्षेत्र का कोण होगा। तो ये कितना डिग्री का है, देखिए आप लोग के सामने मैं देख रहा हूं, ठीक है, तो इधर भी मैं देख पा रहा हूं, इधर भी देख पा रहा हूं, मतलब अच्छे तरीके से नहीं देख पा रहे हैं लेकिन देख पा रहे हैं, ठीक है, इधर भी और इधर भी 180 का एंगल बन रहा है, ठीक है। तो याद रहे मानव नेत्र दो है, अतः इनका दृष्टि क्षेत्र का कोण होगा तो 180 degree. Option A is the right answer. ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए। थ्री कहता है निकट दृष्टि दोष उत्पन्न होने का क्या कारण है, तो चलिए हम ऑप्शंस देखते हैं। ए ऑप्शंस का नेत्र गोला का बड़ा हो जाना, बिल्कुल सही है। बी में नेत्र लेंस का मोटा हो जाना, ये भी सही है। सी में नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाना, ये भी सही है। डी इनमें सभी, तो सब सही है, तो इनमें सभी, यानी कि D is the right answer. अब हम बताते हैं कि ये कैसे होता है, थोड़ा सा ये जानना जरूरी है। देखिए निकट दृष्टि दोष होता है जिसको ना, तो वो नजदीक की वस्तुओं को अच्छे तरीके से देख पाता है। तो चलिए हम नजदीक की वस्तुओं से हम कैसे इमेज बनता है या ये हम बताते हैं।
देखिए नजदीक के ऑब्जेक्ट है, चलिए नजदीक के ऑब्जेक्ट थोड़ा सा आंख का फोटो भी बना लेते हैं। आइए आंख का फोटो बना लिए, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं यहां से, इस तरीके से रेटिना पर आया और यहां से लाइट रेटिना पर आया और ये रेटिना है और रेटिना पर ही देखे कि इमेज बन चुका है। तो जो भी नजदीक का ऑब्जेक्ट रहेगा, ठीक है, उसको आंख क्लियर तरीके से देख पाएगा, ठीक है, क्योंकि उसका इमेज रेटिना पर ही बनेगा। लेकिन एक बात और हो जाता है कि देखिए यहां पर ये तो लेंस लगा हुआ है, ये लेंस है, अब बहुत दूर से लाइट आ रहा है, क्या बहुत दूर से, यानी कि ऑब्जेक्ट है ना बहुत दूरी पर है, ठीक है। चलिए हम तो ये नेत्र गोला का फोटो बना लेते हैं। चलिए फोटो बना लिया हमने, ओके। अब हम बात करते हैं, यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट करेगा, रिफ्लेक्ट किया और यहाँ पर आके मिले, ओ ये क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर इमेज बन गया, लेकिन रेटिना तो है यहाँ। तो अब देखिए रेटिना यहाँ, रेटिना कैसे हो गया, यानी कि सुनिएगा ध्यान से, देखिए एक मान लेते हैं कि यहाँ पर सेंटर है, ठीक है, सुनिएगा ध्यान से, तो यहाँ से यहाँ रेडियस कम है, ठीक है, ये यहां से यहां से बात करते हैं रेडियस बढ़ गया। कहने का मतलब होता है कि नेत्र गोलक बड़ा हो गया। नेत्र गोलक कैसा हो गया, बड़ा हो गया। तो बड़ा हो गया, ठीक है, तो पहले यहां पर, पहले यहां पर रेटिना था, अब बड़ा हो गया तो रेटिना यहां आ गया, लेकिन इमेज यहां बन रहा है। क्लियर है? तो रेटिना के आगे इमेज बन जाता है। किसमें? अगर क्वेश्चन आएगा निकट दृष्टि दोष में इमेज कहां बनता है, तो रेटिना के आगे इमेज बनता है। क्लियर है? अब देखिए नेत्र लेंस का मोटा हो जाना। अब देखिए नेत्र लेंस का मोटा हो जाना कैसे सही है ये बताते हैं। देखिए अगर ये पतला है तो देखिए फोकस देखिए यहां पर है, ये है प्रिंसिपल एक्सिस यानी कि मुख्य अक्ष, यहां से लाइट आ रही है, ठीक है, तो यहां से रिफ्लेक्ट करेगा, यहां आया। लेकिन अगर मोटा हो जाएगा तो सुनिएगा, अगर मोटा हो गया, चलिए मोटा कर देते हैं, मोटा कर देते हैं, तो लाइट कहां से, यहीं पर, ठीक है, तो दूर की ऑब्जेक्ट को देखने में तकलीफ होगी, होगी कि नहीं होगी? होगी ना। देखिए लेंस का मोटा हो जाना यानी फोकस दूरी, फोकस दूरी क्या हो गया, कम हो गया ना जी, लेंस की फोकस दूरी कम हो गया। चलिए सही आंसर, बिल्कुल सब सब सही है ना। चलिए D is the right answer, okay. अब देखिए इस रोग को कहेगा निकट दृष्टि दोष को रोग को दूर करने के लिए कौन सा लेंस यूज करेंगे, अवतल लेंस, ठीक है। चलिए अवतल लेंस इस रो-, रोग को दूर करने के लिए, इस दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का यूज किया जाता है। कौन सा अवतल लेंस का यूज करते हैं जी, अवतल लेंस, ठीक है, इस रोग को दूर करने के लिए। अब देखिए दीर्घ दृष्टि दोष होने का क्या कारण है, क्वेश्चन नंबर 64 कहता है, तो आइए आंसर देखते हैं। ए, नेत्र गोला का छोटा हो जाना, बिल्कुल इसके अपोजिट काम करेगा। नेत्र लेंस का मोटा हो जाना, नेत्र लेंस का पतला हो जाना, क्लियर है। लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाना, इनमें सभी, तो इनमें ये सही आंसर है, ठीक है।
अब देखिए क्या होता है ना कि नेत्र गोला का छोटा हो जाना, यानी कि देखिए अब यहां पर लेंस है, लेंस है ना, चलिए ये हो गया ऐसा, ठीक है। चलिए दूर से लाइट आ रहा है, यानी कि दूर के ऑब्जेक्ट को अच्छे तरीके से देख पाते हैं, नजदीक के ऑब्जेक्ट देखने में दिक्कत होती है, तकलीफ होती है। तो आइए, तो यहां से इमेज कहां बनेगा, रेटिना पर, बिल्कुल सही है, यहां पर ये रेटिना है, यहीं पर इमेज बनेगा, ठीक है। लेकिन अगर क्या होता है कि नजदीक का जब ऑब्जेक्ट रखा जाता है, ठीक है, नज़दीक, तो नज़दीक के ऑब्जेक्ट को देखने में इसको तकलीफ होती है। आइए जी आई शेड हम बनाते हैं, सुनिएगा, यहाँ कहाँ बनता है, रेटिना के पीछे इमेज है, रेटिना तो यहाँ है जी, रेटिना यहाँ और इमेज यहाँ बन गया, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर सुनिएगा ध्यान से, इमेज रेटिना पर बना रहता है, ये अब छोटा हो गया तो रेटिना यहाँ आ चुका है, ठीक है। देखिए पहले हेल्दी आइज था, अब ये इसको डिजीज हो गया, डिजीज हो गया ना, कौन सा डिजीज, दीर्घ दृष्टि दोष। तो देखिए रेटिना यहाँ था, अब छोटा हो गया तो नेत्र गोलक छोटा हो गया, ठीक है। तो नेत्र गोलक छोटा हो गया तो ये मोटा, ये ठीक है, ये क्या हो जाता है, पतला हो जाता है, पतला हो जाता है, लेंस का हम कह सकते हैं पतला हो जाना, यानी कि सही है बिल्कुल, ठीक है। अभी देखिए लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाना, अब फोकस दूरी अधिक हो गया है ना जी, फोकस दूरी अधिक हो गया ना, नेत्र लेंस जब पतला हो जाएगा, देखिए पहले मोटा है, मोटा है तो चलिए कोई बात नहीं, यहीं पर इसका इमेज बन रहा है, ठीक है, ठीक है। जब लेकिन दीर्घ दृष्टि दोष है तो ये लेंस पतला हो जाता है, पतला हो जाता है तो इसका फोकस दूरी बढ़ जाता है यहां, ठीक है। तो चलिए, तो लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाता है, चलिए सही है, D is the right answer, clear है ना। चलिए इसको नोट कर लीजिए। है रेटिना प्रकाश को किस में परिवर्तित करता है, तो रेटिना प्रकाश को विद्युत सिग्नल के रूप में परिवर्तित करता है। तो ऑप्शंस क्या है कहीं, yes B is the right answer, okay. चलिए क्वेश्चन नंबर 66 कहता है नेत्रदान करने वाले व्यक्ति की आयु सीमा होती है, देखिए 5 साल, 30 साल, 60 साल, इनमें सभी, तो इनमें सभी होगा, क्या होगा इनमें सभी। और एक चीज मैं मजे की बात बताऊं कि देखिए सबसे आंख दान करने का सबसे कम उम्र होनी चाहिए 5 साल। क्या होना चाहिए सबसे कम उम्र, 5 साल। चलिए 5 वर्ष, ठीक है। अब देखिए एक चीज और मैं बताता हूं कि अधिकतम एज कितनी होनी चाहिए, 75। तो चलिए 75 इयर्स, तो कहने का मतलब होता है कि 5 साल से लेकर के 75 साल तक के व्यक्ति आंख दान कर सकता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 67 में, मृत्यु के पश्चात। और हाँ, ज्यादा से ज्यादा जब देखिए आदमी की जब मृत्यु होती है ना, ठीक है, तो 10 से 15 मिनट तक आंख निकालने में टाइम लगता है। क्लियर है ना? तो इसमें कोई बात नहीं, घबराने की बात नहीं होती है। तो चलिए पाँच से पाँच साल से पचहत्तर साल तक व्यक्ति आंख दान कर सकता है। तो आइए क्वेश्चन नंबर 67 है, मृत्यु के पश्चात कितने घंटे के अंदर आंख निकाल लेना चाहिए? तो चार से छह घंटा। चलिए option B is the right answer. ठीक है, अब हम बात करते हैं 68 में, प्रकाश एक पतली झिल्ली से होकर नेत्र में प्रवेश करती है, इस पतली झिल्ली को क्या कहा जाता है? तो आंख पतली झिल्ली से प्रवेश करती है आंख में, तो उसको हम कहते हैं कॉर्निया। तो ऑप्शंस कहीं है? Yes, B, B is the right answer. ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए। है किस रोग से पीड़ित व्यक्ति नेत्रदान कर सकते हैं? तो ऑप्शंस है, देखिए ए में मोतियाबिंद, मधुमेह, बी में उच्च रक्तचाप वाले, सी में दामा, चश्मा के उपयोग करने वाले, डी में सभी। तो याद रहे इसमें हमने पर्सनली क्वेश्चंस को इस तरीके से सेट किया है ताकि आपको ये याद हो सके कि किस रोग से पीड़ित व्यक्ति आंख को दान कर सकते हैं। चलिए देखिए आंसर होगा इनमें सभी। क्लियर है? याद रहे हमने किस तरीके से सेटिंग किया है इसका, ठीक है, ताकि आप याद रख सके कि किस रोग से पीड़ित व्यक्ति नेत्रदान कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी कहता है किस रोग से ग्रसित व्यक्ति नेत्रदान नहीं कर सकते हैं? तो आइए ऑप्शंस देखते हैं। पहला एड्स, रेबीज इसमें भी लिख दिए हैं ऑप्शंस में। बी में देखिए ल्यूकेमिया, टेटनस, हैजा, दोनों तीनों रोग को एक में रख, रख दिए हैं बी में। सी में हेपेटाइटिस बी या सी, मिर्गी, इंसेफ्लाइटिस, वंशानुगत रोगी, ठीक है। डी में सभी। तो इसलिए देखिए इसमें हमने बोला था ना कि इस तरीके से हमने इसको अरेंज कर दिया है ताकि आपको याद हो कि कौन-कौन से रोग से ग्रसित व्यक्ति आंख दान नहीं कर सकते, यानी नेत्र दान नहीं कर सकते हैं। तो देखिए इनमें होगा सभी, D is the right answer. देखिए जो एड्स से ग्रसित हो, जिसको रेबीज हो, जिसको ल्यूकेमिया हो, टेटनस हो, हैजा हो, हेपेटाइटिस बी हो, सी हो, मिर्गी हो, इंसेफ्लाइटिस हो, वंशानुगत रोग से ग्रसित व्यक्ति हो, वो आंख दान नहीं कर सकता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 71 में खतरे के सिग्नल के रूप में कौन सा रंग यूज किया जाता है? लाल। Option A is the right answer. चलिए इसको नोट कर लीजिए। कहता है कांच का अपवर्तनांक किस वर्ण के लिए अधिकतम होता है? तो कांच किस कलर को अधिक तेजी से मोड़ देगा, किसको? तो बैंगनी कलर को, ठीक है, क्योंकि बैंगनी कलर का वेवलेंथ कम होता है। ऑप्शन बी आंसर करेक्ट है, सही है। क्वेश्चन नंबर 73, लाल गुलाब को हरे प्रकाश में देखा जाए तो यह कैसे दिखेगा? काला दिखेगा। कहीं है option, yes, C is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 74, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण है लाल, नीला, हरा, तीनों, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है, तीनों है, लाल भी है, नीला भी है, हरा भी है, ठीक है।
अब चलिए 75 में प्रकाश का द्वितीयक वर्ण है। देखिए मैजेंटा भी है, सान भी है, पीला भी है, ये तीनों है, तो यानी कि D is the right answer. ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 76 कहता है उदय तथा अस्त होने के समय सूरज दिखाई देता है कैसा? लाल, क्योंकि लाल कलर का तरंग दैर्ध्य अधिक होता है तो लाल कलर ही पहुंच पाता है आंख तक, इसीलिए सूरज उगते समय और डूबते समय लाल दिखते हैं। चलिए ऑप्शन ए सही है। अब 77 में एक एंगस्ट्रॉम इक्वल टू होता है ten to the power minus ten metre, कई ऑप्शन है? Yes, A is the answer. ठीक है, इसको आप नोट कीजिए। कहता है सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूरज का गोला कैसा दिखता है? तो सुनिए, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूरज का गोला अंडाकार दिखता है। कैसा? अंडाकार। ठीक है, चलिए आंसर बी राइट है। 79 कहता है अति सूक्ष्म कण किस तरह के प्रकाश को अधिक प्रकीर्णन करते हैं? तो अति सूक्ष्म कण देखिए ब्लू कलर को अधिक प्रकीर्णन करते हैं। देखिए जब छोटा पार्टिकल्स पे लाइट पड़ती है तो ब्लू कलर को स्प्रेड ज्यादा करता है, फैलाता ज्यादा है, यानी कि प्रकीर्णन ज्यादा करता है। ठीक है, स्कैटर ज्यादा करता है। देखिए ब्लू, ब्लू बोले तो नीला colour, C is the right answer. Eighty कहता है वास्तविक सूर्यास्त और आभासी सूर्यास्त के बीच लगभग कितने समय मिनट में का अंतर होता है? यानी कि वास्तविक सूर्यास्त और आभासी सूर्यास्त के बीच में कितने मिनट का अंतर होता है? तो दो मिनट का अंतर होता है। क्लियर है? चलिए हम बात करते हैं यहां, देखिए कैसे ये भी बताते हैं। ठीक है, बी सही आंसर है। हम ये भी बताते हैं, देखिए सूरज, सूरज जब डूबता है, ठीक है, और रियल में डूब जाता है, तो फिर भी उससे लाल कलर का तरंग दैर्ध्य हम तक पहुंचता है, तो अब फिर भी हमको दिखाई देता है। तो वो जो समय अंतराल होता है ना, ठीक है, तो वास्तविक में डूबना और आभासी में डूबना दोनों के बीच का अंतर दो मिनट होता है। चलिए, यानी कि B is the right answer. 81 कहता है तारों को टिमटिमाते प्रतीत होने का कारण क्या है? वायुमंडलीय अपवर्तन, यानी कि A is the answer, A is the right answer. ठीक है, चलिए इसको नोट कीजिए। टू कहता है एक प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश के स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम को वर्णपट कहा जाता है, में वर्ण विक्षेपण जिस घटना के कारण होता है वह घटना है, वह घटना प्रकाश का अपवर्तन है। कैसे, सुनिएगा ध्यान से। देखिए ये हवा है, हवा से लाइट जा रहा है, किसमें जा रहा है जी? प्रिज्म में। ठीक है, तो प्रिज्म में ये देखिए, प्रिज्म में इसका स्पीड अलग हो जाएगा, हो जाएगा ना जी। तो देखिए एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाना, यानी कि हवा से जा रहा है प्रिज्म में, तो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रहा है, तो इसी को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। चलिए, तो प्रकाश का अपवर्तन होता है, ठीक है, तो ये सेवन कलर में क्या होता है, बढ़ता है। यहां पर seven colour, one two three four five six seven ठीक है, सेवन कलर में बढ़ जाता है और इस पे स्पेक्ट्रम इस पे प्राप्त होता है। ठीक है, तो अब कहने का मतलब होता है कि यह किसके कारण, देखिए वर्ण विक्षेपण हो, इसको कहेंगे वर्ण विक्षेपण, ठीक है, इसको कहेंगे वर्ण विक्षेपण और इसको कहेंगे प्रकाश का अपवर्तन। एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रहा है, क्लियर है ना। तो चलिए, तो यहां लिखा है वर्ण विक्षेपण जिस घटना के कारण होता है, तो किस घटना के कारण होता है, देखिए अपवर्तन के कारण। चलिए आंसर है कहां है, B, B is the answer. ठीक है, अब देखिए 83 कहता है किस कण पर पड़कर प्रकाश को विभिन्न दिशाओं में फैलने को कहते हैं प्रकाश का। देखिए किसी पार्टिकल पर जब लाइट पड़ता है और अलग अलग दिशाओं में फैल जाता है तो उसको प्रकाश का प्रकीर्णन कहा जाता है। देखिए ऑप्शंस कहीं है, yes D, D is the right answer, clear. अब देखिए 84 में कहता है पेशियों के शिथिल होने पर अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी लगभग होती है 2.5 सेंटीमीटर होती है। कहीं है option S B, B is the right answer, clear. अब हम बात करते हैं 85 नंबर, उल्लू के दृष्टि पटल में कौन सी कोशिकाएं अधिक मात्रा में पाई जाती है? तो याद रहे उल्लू के दृष्टि पटल में रोड्स की मात्रा, यानी कि रोड्स को हिंदी में कहते हैं सलाका, सलाका की मात्रा अधिक पाई जाती है। तो option B is the right answer. ठीक है, बोलिए कहीं दिक्कत? अभी तक कोई दिक्कत नहीं हुआ है। तो चलिए फटाफट जो इस चैनल पर नए स्टूडेंट्स हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और एक यहां से बेहतर कॉन्सेप्ट लेके जाइए। All the best.